और आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत के हिंदुत्व वाले बयान को लेकर अब एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने पलटवार कर दिया है। ओवैसी ने सिलसिलेवार कई ट्वीट कर मोहन भागवत पर निशाना साधा है। ओवैसी ने कहा कि देश में नफरत ओवैसी की देन है। ओवैसी के एक के बाद एक ट्वीट करके कहा गया कि आरएसएस के भागवत ने कहा है कि लिंचिंग कराने वाले हिंदुत्व विरोधी इन अपराधियों को गाय और भैंस में फर्क नहीं पता होगा, लेकिन कत्ल करने के लिए जुनैद अखलाफ पहलू रकबार अलीमुद्दीन के नाम ही काफी थे। ये नफरत हिंदुत्व की देन है। इन मुजरिमों को हिंदुवादी सरकार की पुश्त पनाही हासिल है। ओवैसी ने एक के बाद एक ट्वीट करके कहा कि आरएसएस के भागवत ने कहा, लिंचिंग करने वाले हिंदुत्व विरोधी इन अपराधियों को गाय और भैंस में फर्क नहीं पता होगा, लेकिन कत्ल करने के लिए जुनैद अखलाफ और पहलू रकबार अलीमुद्दीन के नाम काफी हैं। ये नफरत हिंदुत्व की देन है और इन मुजरिमों को हिंदुवादी सरकार की पुश्त पनाही हासिल है। बढ़ते अगली खबर की ओर, जब भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हिमाचल प्रवास के दूसरे दिन आज अटल टनल को देखने जाएँगे। बता दें, हिमाचल प्रदेश के दौरे पर है जेपी नड्डा और इस दौरान अब वो आज अटल टनल को देखने जाएँगे। इस दौरान जेपी नड्डा सिस्सू क्षेत्र में भी कुछ देर के लिए रुकेंगे और अपने तीन दिवसीय प्रवास पर हिमाचल पहुँचे जेपी नड्डा का आज दूसरा दिन है। बता दें कि आज वो पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह से भी मिलेंगे और उनका हालचाल जानेंगे। वीरभद्र सिंह हाल ही में कोरोना संक्रमण से उबरे हैं और ऐसे में बीजेपी की ओर से चलाए जा रहे देशव्यापी वृक्षारोपण कार्यक्रम के तहत आज जेपी नड्डा पेड़ लगाएँगे और पर्यावरण के संरक्षण का संदेश भी देंगे। आपको बता दें कि पार्टी ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती को यादगार बनाने के लिए एक अनोखी पहल करते हुए 6 जुलाई को देश भर में प्रत्येक मतदान केंद्र पर पौधारोपण का कार्यक्रम तय किया है। ऐसे में नड्डा सासे हेलीपैड में उतरने के बाद अटल टनल रोहतांग के लिए भी रवाना होंगे। तो वहीं कुल्लू में मंडी सदस्य संसदीय क्षेत्र के कार्यकर्ताओं के साथ जेपी नड्डा बैठक भी करेंगे। बैठक के दौरान जेपी नड्डा कुल्लू में मंडी सदस्य सीट और फतेहपुर जुब्बल कोटखाई विधानसभा और उपचुनाव जीतने के लिए टिप्स भी उम्मीदवारों को देंगे। इसके बाद अपना, अपनी बुआ गंगा देवी से मिलने उनके शास्त्री नगर स्थित आवास पर पहुँचेंगे जेपी नड्डा। और इस दौरान जेपी नड्डा ने बताया कि देश के कई राज्यों में होने वाले चुनाव के लिए संगठन की रणनीति शुरू हो गई है। उन्होंने ये भी कहा कि जुलाई में मैं खुद चुनावी राज्यों का प्रवास करूँगा।
वहीं महाराष्ट्र में बीजेपी ने गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर राज्य की 30 चीनी मिलों को खरीद में हुए घोटाले की जांच करने के लिए ईडी से करवाने की मांग की है। खास बात यह रही कि इसमें बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के खरीदे गए विदर्भ के दो चीनी मिलों का भी नाम शामिल है। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने बंद पड़ी दो सहकारी चीनी मिल खरीदकर किसानों को राहत पहुंचाने का काम कुछ ही साल पहले शुरू किया था। महाराष्ट्र बीजेपी इकाई के प्रमुख चंद्रकांत पाटिल ने 3 जुलाई को गृह मंत्री अमित शाह को लिखे गए इस पत्र में 30 चीनी मिलों की जांच कराने की लिस्ट सौंपी है। उसमें वर्धा जिले के महात्मा सरकारी चीनी कारखाना, भंडारा जिले के वैनगंगा सरकारी चीनी कारखाना शामिल है और साथ ही साल 2009 और 10 में बंद पड़े इन दोनों चीनी मिलों को नितिन गडकरी ने पूर्ति कंपनी के जरिए खरीदा था। दरअसल बंद पड़ी इन दोनों ही चीनी मिलों की बोली लगाने के लिए कोई भी जब सामने नहीं आया, तब इलाके के किसानों को संकट से बाहर निकालने के लिए नितिन गडकरी ने इन कारखानों को खरीदने का तय किया था। और आपको अब बता दें कि ईडी के रडार पर जो चीनी मिले हैं उनमें मुख्य तौर पर वही चीनी मिलें शामिल हैं जिन्हें निजी कंपनियों ने खरीद किया और बाद में डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक से चीनी मिलों के लिए करोड़ों रुपए का लोन लिया गया। हालांकि नितिन गडकरी ने जो चीनी मिल खरीदे हैं उसके लिए राज्य सरकारी बैंक से कोई कर्ज नहीं लिया गया है।